टेस्ट क्रिकेट में मौझूता समय पे नंबर वन और राउंडर रविंदर जाडेजा ने किया है अपनी फॉर्म में पलटवार जब लगाया है एक शतक इंगलैंड के सामने तेज तरार पहले दिन की समापती पे हमने देखा था थे रियासी पे नाबाद गए जडेजा लेकिन आज आते ही शतक जड़ा है किस तरह से रही है जडेजा की ये शतक इपारी वो बताएंगे आपको इस वीडियो में अंतक बने रहेगा हमारे साथ क्रिकेट इन इंडिया के चानल पे ह कल हमने देखी पंत के बल्ले से आती हुई 146 रनों की वो शांदार पारी और अगर एक छोड से पंत के बल्ले से धुवादार अटाक आ रहे थे तो दूसरी तरब से जडेजा साथ निभाते जा रहे थे जडेजा का साथ निभाना पंत के विकेट गिरने के बाद भी चलता जाहां आजम ने देखा दूसरे दिन के खेल के अंदर जाडेजा ने शांदार तरह से दो चौके लगा के अपना शतक मुकमल किया है जाडेजा इस तवे टेस्स क्रिकेट में नंबर वन और राउंडर की पोजीशन पर बने हुए है और ये वही खिलाडी दिखाता हुआ और आज जब जाडेजा आउट होकर वापिस गए है तो टीम का टोटल है 375 रन मतलब आप हिसाब लगा लिजिए 277 रन बने हैं जब भी जाडेजा क्रीस पर खड़े हुए थे अंतदा 104 रन बनाकर जाडेजा आज हुए शिकार जिमी आंडरसन का उनके रूप में गिरी है भारत की 9 विकेट लेकिन भारत को पहली पारी में जितने स्कोर्स चाहिए थे वो अब यहाँ पर मिल भी चुके हैं यही देखना होगा इससे आगे जाते हुए भारत और कितना भेतरीन कारे गर के चले जाता है दूसरी पारी में जाडेजा ने बले के साथ तो लाजी करते हुए उसके उपर हैंगी हम सभी की नजरें लेकिन फिलाल के लिए जाडेजा कि इस 104 रनों की पारी ने भारत को 375 से ज्यादा के टोटल में जरूर लाकर खड़ा कर दिया है जो भारत के लिए एक बहतरीन बात मानी जाएगी पहली पारी में जिस तरह की शुर साथ ही में सब्सक्राइब कर दीजे हमें यूट्यूब पे पॉलो कर लीजिए फेस्बुक पे जानने के लिए क्रिकेट से जुड़ा हर एक लेटेस अब्डेट वो भी सबसे लिए